हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप एक बहुत ही सुंदर राउंड Collar Neck Design बनाना सीखेंगे। तो ये हमारी कुर्ती है जिस पे हम नेक बनाएँगे और यह हमारी कुर्ती की आगे वाली साइड है और यह हमारी कुर्ती की बैक वाली साइड है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम दोनों साइड को ऐसे मिलाते हुए रखेंगे और अब आपको ध्यान से देखना है, राउंड Collar Neck बनाने के लिए हमको बैक साइड वाले हिस्से में भी हल्ले की कटिंग करनी होगी। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे हम नेक की चौड़ाई का निशान लगाएँगे और ये मैं लगा रही हूँ पौने तीन इंच पे। आप चाहें तो इस निशान को तीन इंच पे भी लगा सकते हैं, लेकिन तीन इंच से ज़्यादा आपको कॉलर वाले नेक के लिए चौड़ाई का निशान नहीं लगाना है। इसके बाद यहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ डेढ़ इंच पे और इसको ऐसे करके गुलाई में मिला देंगे। तो ये बैक साइड के हल्ले की मार्किंग हो गई। अब हम आगे वाले हल्ले की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से मैं नेक की गहराई रखूँगी पौने चार इंच। देखिए जो राउंड वाली कॉलर रहती है इसके लिए हम गहराई थोड़ी ज़्यादा रखते हैं, यहाँ से पौने चार और यहाँ से पौने तीन। अगर हम नॉर्मल कॉलर बनाते तो यहाँ से भी पौने तीन इंच ही रखते जितनी हमने ऊपर से रखी है, लेकिन इसकी गहराई थोड़ी ज़्यादा रखनी होती है। अब इसके बाद हम यहाँ से भी इसमें इस तरीके से गुलाई देंगे और जो मैंने ये डेढ़ इंच पे निशान लगाया है यहाँ पे मैं इसको मिला दूँगी। और अब हम नेक की लंबाई के लिए निशान लगाएँगे। तो यहाँ पे इसकी लंबाई आ रही है साढ़े आठ इंच और यहाँ से हम देखेंगे तो इसकी लंबाई आएगी आठ इंच। तो हम आठ इंच की लंबाई रखेंगे। तो अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे और अब हम इसमें से बैक साइड को निकाल देंगे और यहाँ से कटिंग करेंगे। तो ये हमने दोनों साइड के हल्ले की कटिंग कर ली है। अब हम इसका नेक बनाएँगे। तो ये मैंने नेक बनाने के लिए बुकरम ली है। तो बुकरम को मोड़ते हुए हम ऐसे रखेंगे और एक निशान लगाएँगे हम नेक की गुलाई में और इसके बाद जो हमने यहाँ पर लंबाई का निशान लगाया है वहाँ पे निशान लगाएँगे। और अब इसमें हम एक छोटा सा होल बनाएँगे, ज़्यादा बड़ा होल आपको नहीं बनाना है। और आधा इंच की दूरी से हम इसकी कटिंग करेंगे। और इसके बाद हम ऊपर से भी कटिंग कर देंगे। और अब इसको हम एक कपड़े के ऊपर अटैच करेंगे। तो ये मैंने कपड़ा लिया है, इसके ऊपर हम इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ से चारों तरफ से कपड़े को मोड़ते हुए हम इस पे सिलाई लगाएँगे। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब इसको हम अपनी कुर्ती के ऊपर अटैच करेंगे। तो ये मैंने आगे वाला हिस्सा लिया है, यहाँ से बीच सेंटर से इसे मिलाते हुए रखेंगे।
और एक सिलाई हम बीच सेंटर में लगाएँगे और इसके बाद हम इसके शेप में सिलाई लगाएँगे। ध्यान रखना है, बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं होनी चाहिए। और देखिए यहाँ पर भी सिलाई लगा के कंप्लीट कर ली है। अब इसके बाद देखिए हम यहाँ पे एक कट लगाएँगे, इस तरीके से सीधा कट लगाएँगे और अब हम यहाँ से कपड़े की कटिंग करेंगे और इसमें ऐसे कट लगा लेंगे। और अब इसको हम ऐसे नीचे की तरफ पलटते हुए इस पे सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैं कच्ची सिलाई लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं तुरपाई करूँगी। और देखिए यहाँ पर भी सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब इसके बाद देखिए हम इसमें बैक साइड को अटैच करेंगे। तो ये मैंने बैक साइड ली है, आप देख सकते हो। अब इसको हम ऐसे रखते हुए और दोनों साइड के शोल्डर पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने दोनों साइड के शोल्डर पे सिलाई लगा ली है, तो बैक साइड हमारी अटैच हो गई है। अब हम इसकी कॉलर बनाएँगे। तो सबसे पहले हम कॉलर के लिए यहाँ से नाप लेंगे। देखिए इस तरीके से हम इसको डबल में नापेंगे। आप चाहें तो इसको सिंगल में भी नाप सकते हैं। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, कपड़ा आपको बिल्कुल भी नहीं खींचना है और इस तरीके से आपको पकड़ते हुए नापना है। तो देखिए ये डबल में नौ इंच आ रहा है, ये आप देख सकते हो। अब हम इसको इस तरीके से डबल करेंगे। तो कॉलर हमारी 18 इंच की बनेगी, तो 18 इंच की हम कॉलर की कटिंग करेंगे। तो ये मैंने कॉलर बनाने के लिए बुकरम ली है। इसकी जो लंबाई है वो मैंने 15 इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 5 इंच रखी है। अब इसको हम ऐसे मोड़ते हुए रखेंगे और देखिए ये हमारी बुकरम की बंद वाली साइड है और ये खुले वाली साइड है। तो यहाँ पे हम एक निशान लगाएँगे पौने चार इंच पे। जितनी हमने अपने नेक की गहराई रखी थी उतना ही हम यहाँ पर निशान लगाएँगे। इसके बाद देखिए नेक की चौड़ाई हमने रखी थी पौने तीन इंच, तो यहाँ पे हम पौने तीन इंच को ऐसे डबल करेंगे तो ये साढ़े पाँच इंच आ रहा है। तो यहाँ पे मैं साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा रही हूँ, ये देखिए। और इसके बाद देखिए हम यहाँ पे इस तरीके से लाइन खींच लेंगे और अब हम इसमें गुलाई देंगे। तो गुलाई हमको इस तरह से देनी है, यहाँ से देखिए इस तरीके से।
और अब हम जो कॉलर की चौड़ाई है वो रखेंगे हम एक इंच। आप चाहें तो पौना इंच रख सकते हैं, सवा इंच रख सकते हैं। मैं यहाँ पर एक इंच की चौड़ाई की कॉलर बना रही हूँ। अब इसके बाद देखिए हम यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। पहले बाहर वाली साइड से कटिंग करेंगे और अब अंदर वाली साइड से कटिंग करेंगे। अब इसके बाद देखिए हम अपनी कॉलर को नापेंगे। तो यहाँ पे हम नौ इंच नापेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी पूरी नौ इंच आ रही है। तो ये हमारी अठारह इंच की कॉलर बनके तैयार है। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हम इसमें हल्की सी गुलाई देंगे और इसको कपड़े के ऊपर प्रेस से चिपका लेंगे। अगर आपकी चिपकने वाली बुकरम नहीं है तो आप इस पर सिलाई भी लगा सकते हैं। तो ये मैंने कपड़े के ऊपर प्रेस से चिपका ली है। अब इसके बाद देखिए ऊपर से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसकी कटिंग करेंगे। और इसके बाद देखिए जो साइडों में एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको मोड़ते हुए हम इस पर कच्ची सिलाई लगा लेंगे और इस सिलाई को हम बाद में निकाल देंगे। और इसके बाद देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसकी कटिंग करेंगे। और अब इसी के बराबर का एक कपड़ा और लेंगे। तो ये मैंने एक कपड़ा और लिया है। अब इसको हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और ध्यान रखना है नीचे की तरफ भी थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। और अब इस पे हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है बुकरम के ऊपर आपको सिलाई नहीं लगानी है। इस तरह से बुकरम के बराबर आपको सिलाई लगानी है फिनिशिंग के साथ में। और अब यहाँ से हम एक पैर का मार्जिन रखते हुए इसकी कटिंग करेंगे। और बाहर वाली साइड में भी हमको कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखना है सिलाई के लिए। और यहाँ पे हम इसमें ऐसे कट लगाएंगे। और इसके बाद हम कॉलर को ऐसे सीधा करेंगे, ये देखिए इस तरीके से।
तो ये हमारी कॉलर बनके तैयार हो गई है। अब इसको हम अपने नेक के ऊपर अटैच करेंगे। तो नेक के ऊपर हमको किस तरह से अटैच करनी है, देखिए यहाँ से हमको ऐसे पकड़नी है कॉलर इस तरीके से। और ये हमने अपना नेक लिया है तो उल्टी साइड से हम कॉलर को अटैच करना शुरू करेंगे। ये उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है। तो बुकरम वाली साइड को ऊपर रखेंगे, कपड़े वाली साइड को नीचे रखेंगे और पहले हम कपड़े वाली साइड को अटैच करेंगे यहाँ से बिल्कुल बराबर मिलाते हुए और हमको इस पर सिलाई लगानी है। जितना कपड़ा हमने मार्जिन रखा है एक्स्ट्रा, वो दबाते हुए हमको इस पर सिलाई लगानी है। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ना तो आपको नेक वाला कपड़ा खींचना है और ना ही आपको कॉलर वाला कपड़ा खींचना है। बिल्कुल दोनों को बराबर ऐसे रखते हुए और धीरे धीरे करके आपको सिलाई लगानी है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप कोई से भी कपड़े को खींचोगे, कॉलर वाले को या कुर्ती वाले को, तो आपकी जो कॉलर है वो छोटी बड़ी हो जाएगी। इसलिए आप दोनों साइड के कपड़े को बिल्कुल ऐसे नॉर्मल पकड़ते हुए सिलाई लगानी है तो आपकी कॉलर एकदम परफेक्ट आएगी। वैसे मैंने आपको कॉलर लगाने की वीडियो खूब सारी अपलोड कर रखी है, तो आप मेरे चैनल पे जाके अलग-अलग तरीके से कॉलर लगाना सीख सकते हैं। बिगनियर्स के लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है। बिगनियर्स के लिए कॉलर लगाने का तरीका बहुत ही आसान बता रखा है, तो आप मेरे चैनल पे जाके अलग-अलग तरीके से कॉलर लगाना सीख सकते हैं। और देखिए ये हमारी कॉलर एकदम परफेक्ट आई है, आप देख सकते हो। अब यहाँ से हम फिनिशिंग के साथ कपड़े को अंदर की तरफ मोड़ते हुए हम इस पे लास्ट वाली सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, और यहाँ पे मैं आपको ब्लैक कलर के धागे से लगा के दिखा रही हूँ ताकि आपको सिलाई अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे आपको फिनिशिंग के साथ में सिलाई लगानी है क्योंकि ये सिलाई हमारी बाहर की तरफ नज़र आएगी। और देखिए फ्रेंड्स, ये कॉलर लग के हमारी कंप्लीट हो गई है। तो अब मैं आपको पूरा नेक सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी परफेक्ट हमारी कॉलर बनके तैयार हो गई है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे हम इस पे तुरपाई करेंगे और यहाँ से हम कच्ची सिलाई को निकाल देंगे। तो ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तुरपाई कर ली है और यहाँ से मैंने कच्ची सिलाई को भी निकाल दिया है। तो कितना परफेक्ट नेक बनके हमारा रेडी हो गया है। अब यहाँ पे आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमने होल छोटा बनाया है। तो फ्रेंड्स, पहनने के बाद में नेक कुछ इस तरह का दिखेगा। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है, कितनी परफेक्ट इसकी कॉलर बनके तैयार हो गई है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.